दोस्तों, अगर आप भी अपने Facebook ka password pata karna चाहते हैं, आप अपना पासवर्ड bhul gaye हुए हैं, तो इसको पता करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। यहाँ पे मैं आपको तीन तरीका बताने वाला हूँ जिसकी मदद से आप Facebook ka password बहुत ही आसानी से पता कर सकते हैं। अगर आपको नहीं मालूम Facebook ka password kaise pata किया जाता है तो इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज की इस वीडियो में आपको इसी के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे हम फेसबुक पे आ जाते हैं। अब यहाँ पे हम फेसबुक को ओपन कर लेंगे। अब फेसबुक ओपन करने के बाद आपको प्रोफाइल पे आ जाना है ऊपर के साइड में, और यहाँ पे सबसे नीचे के साइड में आ जाएंगे और यहाँ पे सेटिंग एंड प्राइवेसी वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे आने के बाद हम जो है फिर से सेटिंग पर क्लिक कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आने के बाद आपको अकाउंट सेंटर पे आना है और यहाँ पे आपको जो है नीचे के साइड में पासवर्ड एंड सिक्योरिटी के अंदर क्लिक करना है और यहाँ पे चेंज पासवर्ड का ऑप्शन होता है। अब यहाँ पे आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है, यानी कि फेसबुक अकाउंट पर क्लिक करना है। और काफ़ी सारे लोग आपको यहाँ पे बोलते हैं यहाँ से आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा, लेकिन दोस्तों यहाँ पे पासवर्ड चेंज करने के लिए आपको पहले वाला पासवर्ड पता होना चाहिए और यहाँ पे आपको अपना पासवर्ड को पता करना है। आपको तो पासवर्ड पता ही नहीं है, तो ये तरीका तो यहाँ पे फेल हो गया, यहाँ से आप पासवर्ड पता नहीं कर सकते हैं। चलिए मैं आपको बताता हूँ रियल तरीका क्या है और कैसे जो है आप बड़े ही आसानी से अपना Facebook ka password pata कर सकते हैं। लाइव मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक पूरा देखते रहिए। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिलता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो यहाँ पे हमारा पहला तरीका ये है, आपको जो है अपने मोबाइल फ़ोन के जीमेल में आ जाना है। अब जीमेल हर किसी के मोबाइल फ़ोन में होता है। जीमेल एप्लीकेशन को आपको ओपन करना है। यहाँ पे जीमेल को ओपन करने के बाद आपको ऊपर के साइड में आपको प्रोफाइल पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको गूगल अकाउंट का जो ऑप्शन देखने को मिलता है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे मैं आपको जीमेल वाला तरीका इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि दोस्तों यहाँ पे आप फेसबुक इस्तेमाल करते हैं तो आपके मोबाइल फ़ोन में होता क्या है, आप कोई भी पासवर्ड फेसबुक पे डालते हैं ना तो यहाँ पे जीमेल में भी सेव हो जाता है और यहाँ से आप पासवर्ड देख करके पता कर सकते हैं और आप अपना फेसबुक अकाउंट को लॉगिन कर सकते हैं। तो यहाँ पे जीमेल में आने के बाद अब आपको यहाँ पे करना क्या है, यहाँ पे हल्का स्लाइड कीजिएगा, सिक्योरिटी नाम का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाएगा, सिक्योरिटी पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे सिक्योरिटी पे आने के बाद आपको नीचे के साइड में जाना है, सबसे नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको पासवर्ड मैनेजर नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे यहाँ पे आपको पासवर्ड मैनेजर पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फेसबुक डॉट कॉम लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन का स्क्रीन लॉक डालना है। जैसे आप यहाँ पे मोबाइल फ़ोन का लॉक डाल दीजिएगा, ऊपर के साइड में आपका यूजर नेम और यहाँ पे नीचे के साइड में पासवर्ड मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप पासवर्ड को देख सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके पासवर्ड को कॉपी कर सकते हैं। ये रहा पहला तरीका। अगर इस तरीका से आपका पासवर्ड नहीं पता चलता है, आपका पासवर्ड नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे मैं आपको दूसरा तरीका बता देता हूँ जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये सेटिंग भी सीख लीजिए, आपको काफ़ी काम आएगा। सिंपली आपको अपने फ़ोन के अंदर क्रोम ब्राउजर को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम ओपन करने के बाद सिंपली करना क्या है, आपको ऊपर के साइड में थ्री डॉट पर क्लिक करना है। अब यहाँ पे आपको नीचे के साइड में सेटिंग का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे सेटिंग में जैसे आप आ जाते हैं ना, सेटिंग में आने के बाद आपको पासवर्ड मैनेजर नाम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पर क्लिक करना है।
अब यहाँ पे आने के बाद आपको फेसबुक को यहाँ पे ढूंढ लेना है। यहाँ पे मेरे फ़ोन के अंदर जितना भी आईडी लॉगिन है सबका नाम यहाँ पे आ रहा है। हम यहाँ पे फेसबुक पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे फिर से आपको स्क्रीन लॉक डालने के लिए बोला जाएगा। आप अपना लॉक यहाँ पे डाल दीजिए। लॉक डालने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे भी हमारा पासवर्ड दिख रहा है। यहाँ पे क्लिक करके हम पासवर्ड को देख सकते हैं और यहाँ पे क्लिक करके हम जो है पासवर्ड को कॉपी भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे दो तरीका से तो आप पासवर्ड पता कर सकते हैं। अब यहाँ पे लास्ट वाला तरीका क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ। अब यहाँ पे लास्ट वाला तरीका ये है, अगर आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन है तो सिंपली आपको प्रोफाइल पे आना है, नीचे के साइड में सेटिंग पे क्लिक करना है और यहाँ पे अकाउंट सेंटर के अंदर आपको यहाँ पे पासवर्ड एंड सिक्योरिटी पर क्लिक करना है और यहाँ पे आपको चेंज पासवर्ड पे क्लिक करने के बाद फेसबुक अकाउंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे के साइड में जो ऑप्शन देखने को मिलता है फॉरगॉट your password, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। आपको यहाँ पे सिंपली सेंड टू व्हाट्सएप पर या फिर सेंड टू ईमेल पे या फ़ोन नंबर का जो ऑप्शन देखने को मिल रहा है उस पर क्लिक करना है। आपके उस नंबर पे या फिर व्हाट्सएप पे एक ओटीपी आएगा और ओटीपी डालने के बाद आप नया पासवर्ड यहाँ पे बना सकते हैं। ठीक है, पहला तरीका तो यहाँ पे ये हो गया। और अगर आपका फेसबुक अकाउंट लॉगिन नहीं है तो यहाँ पे डायरेक्ट आप फॉरगॉट पासवर्ड पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करना है। आपके नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी डालने के बाद आप अपना पासवर्ड एक नया यहाँ पे बना सकते हैं। इस वीडियो से अगर आपको कुछ भी सीखने को मिला हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।